हमारे साथ मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश के BJP state in charge Muralidharan ji जुड़े हैं। सर, बड़ा politics चल रहा है सर, सीएम फेस को लेकर काफ़ी बवाल हो रहा है BJP में, कई सारे चेहरे सामने आ रहे हैं। Shivraj Singh Chauhan जी का जो लाडली बहना वाला स्कीम है वो तो चर्चा में रहा ही, लेकिन जो नंबर्स उन्होंने सरकार को वहां पर दिलवाए हैं उससे लग रहा है कि वही रेस में आगे है। आप क्या कहेंगे सर?
देखिए, मैं कोई रेस में, मैं प्रभारी हूं, मेरे लिए सब समान है, शिवराज जी भी और अन्य नेता भी। और मोदी जी के मार्गदर्शन में Nadda जी ये सारे काम संभाल रहे हैं। ऑब्जर्वर्स तय हुए हैं और ऑब्जर्वर्स जाएंगे और वो लोकतांत्रिक प्रक्रिया को पूरा करेंगे और वो सबसे पूछेंगे, बातचीत करेंगे। और मेरा मानना है कि जो सामूहिक नेतृत्व में और विशेषकर पार्टी और उसकी तरफ से शिवराज जी के नेतृत्व में प्रदेश सरकार और मोदी जी के नेतृत्व में केंद्र सरकार और केंद्र की पार्टी, सब मिलकर के कंधे से कंधा मिला करके बड़ा सामूहिक शक्ति को दिखाते हुए एक टीम भावना के साथ मध्य प्रदेश में चुनाव लड़े। और मैं सच बताता हूं कि ये गर्व का विषय है कि देश के चुनावी इतिहास में 20 साल सत्ता में रहने के बाद 41% की वोट शेयर को 49% वोट शेयर में बदलना, यानी 8% वोट शेयर बढ़ाना, ये वास्तव में प्रशंसनीय है, अभिनंदनीय है। और इसका आनंद लेने दीजिए दो दिन, और इसमें निर्णय भी होगा, नेता का निर्णय भी होगा, ठीक ढंग से निर्णय करेंगे।
सर, आप इंचार्ज हैं, आपकी बड़ी जिम्मेदारी थी, क्रेडिट आपको भी जाता है, आपने हर नेता को क्लोजली देखा है, मॉनिटर किया है, तो आपको क्या लगता है सर, कौन-कौन एलिजिबल है, पोटेंशियल है किसके पास कि स्टेट को एडमिनिस्टर कर सके, स्टेट को चला सके?
एक बात बताऊं कि मुझे क्या लगता है ये विषय मैं Nadda जी को बता दूंगा, और मैं सार्वजनिक दृष्टि से नहीं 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 देखो, पार्टी पार्टी में सारे नेता उनके साथ मैं मिलकर काम कर रहा हूं, आगे भी उन सबके साथ मिलकर काम करना है, इसलिए मैं जहां बताना है और जहां लेना है वो लोग ले लेंगे और वो निर्णय करेंगे, और जो निकलेगा वो Nadda जी के नेतृत्व में बात बाहर आ जाएगी।
सर, लोग को भी बताइए सर, MP के लोग इंतजार कर रहे हैं आप। सर, Shivraj Singh Chauhan जी के बारे में आप क्या कहेंगे, अगर उनको मुख्यमंत्री बनाते हैं इस टर्म के लिए भी तो आपको क्या लगता है?
मुझे कुछ नहीं लगता है। एक बात ध्यान रखिए, हमारे पार्टी के सबसे वरिष्ठ नेताओं की कोई नाम हम गिनती करते हैं तो उसमें शिवराज जी आते हैं। कई प्रकार के दायित्वों को उन्होंने संभाला और एक प्रदेश में लगातार मुख्यमंत्री के नाते 18 साल से ज्यादा रहने का मौका अगर किसी एक को मिला है तो इस पार्टी में तो उनको मिला है। इसलिए और आज भी उनके सरकार रहते हुए मोदी जी के नेतृत्व में जिस प्रकार से उन्होंने काम किया तो उसमें आज 48.5% यानी 7% की वोट बढ़ोतरी कर करके सत्ता में लाना, ये तो इतिहास रचा है और रिकॉर्ड बनाया है। इसलिए उसके, उनके प्रति भी हमारे सभी नेता और कार्यकर्ताओं की पूरा सम्मान है।
सर, कांग्रेस पार्टी के बारे में आप बता रहे थे कि कांग्रेस पार्टी एक सर्वाइवल स्टेज पर पहुँची है, सवाल खड़े उठ रहे कि ये है या फिर पूरे से you know completely washed off है, इस इसको लेकर आपने सवाल आप आपने बयान दिया है, इस पर, इस पर बताइए।
नहीं देखो, मैं कांग्रेस के बारे में साफ कह रहा हूं, ये पांचों स्टेटों की चुनाव होने के बाद विशेषकर 2024 की संसदीय चुनाव के पहले आप देखते हैं कि 2018 में कांग्रेस मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ चुनाव जीतने के बाद भी संसदीय चुनाव में कोई अपना परफॉर्मेंस नहीं दिखा पाया। आज वो तीनों स्टेट्स में भाजपा डंके के चोट पर एक तो मेजॉरिटी के साथ जीत के आया, और ऐसे में कांग्रेस के बारे में लोगों में संदेह है, प्रश्न चिन्ह है, विशेषकर इंडी अलायंस में। मुझे बताइए कि कांग्रेस को केंद्र बिंदु में रखना और मानना और राहुल गांधी को महत्वपूर्ण नेता मानना, तो क्या, क्या आधार क्या है, क्या देने वाले हैं वो? जो व्यक्ति राजस्थान में पार्टी को नहीं जिता सकते हैं, मध्य प्रदेश में पार्टी को नहीं जिता सकते हैं, छत्तीसगढ़ में पार्टी को नहीं जिता सकते हैं, और जहाँ सत्ता में है वो सत्ता निकल जाती है, और ऐसे में मेरे लिए नहीं, जनता के लिए नहीं, वो तो बाद में है, उनकी जो अलायंस पार्टनर्स हैं उन्हीं के मन में बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा हुआ है। और इसलिए लोगों को समझ में आ गया कि इन लोगों की ऐसे एक हार और एक जीत से कदमताल चलता है, तो ये लोग केंद्र में एक विकल्प बनना ये कैसे संभव है? मेरा कहना ये है।
सर, मध्य प्रदेश की जनता का सस्पेंस कब खत्म होगा, कब अनाउंस होगा फेस? एक एक वक्त
तो तीनों का बिल्कुल कोई सस्पेंस लंबा नहीं चलेगा। प्रक्रिया के लिए जो समय लगेगा दो दिन का वो लगेगा, बस, ज्यादा कोई समय नहीं लगेगा।
एक आखिरी सवाल सर, अगर Shivraj Singh Chauhan जी को मुख्यमंत्री का पद नहीं देते हैं और किसी और को देते हैं तो क्या उनको केंद्रीय मंत्रिमंडल में लिया जाएगा, कुछ बड़ा पोजीशन?
ऐसा है, एक बात ध्यान रखिए, वो हमारे पार्टी के बिल्कुल वरिष्ठ सम्माननीय कार्यकर्ता है। कौन सी पोजीशन में रहेंगे ये विषय बदलते रहते हैं, पहले भी बदले हैं, अभी भी ये तो चलता रहता है। एक बात तो मैं पक्का कहता हूं कि जो भी भूमिका उनको तय करेंगे वो समग्र रूप से सोचकर तय करेंगे और इसमें पूरी केंद्र की टीम पूरी गंभीरता से सोचेगी। कोई भी जिम्मेवारी देना है और चीफ मिनिस्टर, केंद्रीय मंत्रिमंडल, पार्टी के काम और ये क्या है, वो सारे चीजें ये पार्लियामेंट्री बोर्ड और विशेषकर मोदी जी के गाइडेंस में Nadda जी ये तय करेंगे, सबसे संवाद करके तय करेंगे, शिवराज जी से भी बात करेंगे वो, ऐसा कुछ नहीं।
धन्यवाद सर हमसे बातचीत करने के लिए। तो ये थे मध्य प्रदेश के स्टेट इंचार्ज BJP से मुरलीधरन राव। कैमरा पर्सन दामोदर के साथ अब्दुल बशीर, हैदराबाद।